जय हिंद दोस्तों। तो आइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, जैसा कि अभी आप लोगों को पता है, अभी मैथ्स का वायरल पेपर का क्वेश्चन चल रहा है, जिसमें अभी हम आप लोगों को लॉन्ग क्वेश्चन बता रहे हैं पांच नंबर वाला, ठीक है। इससे पहले हमने चौंतीस क्वेश्चन आप लोगों को बता दिया है, आज क्वेश्चन नंबर पैंतीस से बताएंगे। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि आपका जो मैथ्स का फाइनल एग्जाम है वो 14 फरवरी को है। कब है? 14 फरवरी को। और जो स्टूडेंट अभी तक मैथ्स में कुछ भी नहीं पढ़े हैं और वो डर रहे हैं कि हमारा मैथ्स में पेपर कैसा होगा और हम क्या लिख के आएंगे, तो उनको हम बता दें अब आप लोगों को डरना नहीं है, क्योंकि आपके सामने वही क्वेश्चन और वही पेपर है जो 14 फरवरी को फर्स्ट या सेकंड सिटिंग में देखने को मिलेगा। ये सारा क्वेश्चन वायरल पेपर का है, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन आप लोग तैयार करके जाते हैं तो मैथ्स में आप लोग कभी भी फेल नहीं होइएगा, पंचानवे प्लस करके आइएगा, ठीक है। तो इस बार मैथ्स में पंचानवे का झंडा लहरा के आना है, बिल्कुल भी मैथ्स में नहीं डरना है, धज्जियां उड़ा देना है मैथ्स को। सारा क्वेश्चन हम अपने अंदाज में बता दिए हैं, शॉर्ट क्वेश्चन भी दो नंबर वाला भी बता दिए हैं, ठीक है। उसके बाद ऑब्जेक्टिव एक नंबर वाला भी बता दिए हैं, और अभी जो है लॉन्ग क्वेश्चन चल रहा है पांच नंबर वाला। और सारा क्वेश्चन एक बार सही ढंग से देख कर जाइएगा, क्योंकि यही क्वेश्चन जब आपके सामने आएगा तो ऐसा ना हो कि सोचते रह जाइएगा, क्योंकि यहाँ पर हम बता रहे हैं, अगर पढ़ के जाइएगा तो बिल्कुल उम्मीद है कि आप लोग बना के आना है, ठीक है, और आइएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, इस बार कमजोर से कमजोर स्टूडेंट भी मैथ्स में पंचानवे प्लस अचीव करेगा, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर पैंतीस से श्री गणेश करेंगे, समझिएगा। बोला गया है कि सिद्ध करें कि दो समांतर स्पर्श रेखाओं के स्पर्श बिंदु को जोड़ने वाला रेखाखंड वृत्त का व्यास होता है। हमको बोला है कि दो समांतर स्पर्श रेखा लेना है और स्पर्श बिंदु को जोड़ने वाला एक वृत्त का जो व्यास है वो रेखाखंड जो है वो वृत्त का व्यास होता है। तो आइए उसको हम सॉल्व करेंगे और आप लोग समझिएगा। आइए दोस्तों, हमने यहाँ पर क्या किया है, क्वेश्चन को लिख दिया है। और हम बता दें कि भाषा वाला जो क्वेश्चन होता है वो बहुत ही आसान होता है। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि एग्जामिनर जो कॉपी चेक करता है मैथ्स में वो केवल प्रोसेस देखता है और अंदर में क्या लिखा है नहीं लिखा है उतना नहीं देखता है। अगर आप लोग सही ढंग से लिख कर आते हैं भाषा वाला क्वेश्चन तो निश्चित रूप से पांच में आपको चार नंबर मिल ही जाएगा, ठीक है। इसलिए हम कह रहे हैं भाषा वाला क्वेश्चन जो है वो लिखने पर आधारित है कि आप लोग कितना लिख पाते हैं, ठीक है। तो आइए क्वेश्चन समझते हैं। बोला है सिद्ध करें कि दो स्पर्श दो समांतर स्पर्श रेखाओं के स्पर्श बिंदु को जोड़ने वाला रेखाखंड वृत्त का व्यास होता है। सबसे पहले आप लोग एक वृत्त बनाइएगा, ठीक है। हमने यहाँ पे वृत्त बना दिया है और हमेशा आप लोग जो फिगर है वो हमेशा पेंसिल से बनाइएगा, ठीक है। इसलिए मैथ्स का जब एग्जाम देने के लिए जाइएगा तो पूरा चिपटी, प्रकार, चांद जो भी है आप लोग लेकर जाइएगा और पेंसिल, रबर, कटर जो भी है अपना लेके जाइएगा। फिगर हमेशा पेंसिल से बनाना है। तो हमने एक वृत्त बना दिया है, वृत्त पर दो स्पर्श रेखा, एक एम और एक एल खींच दिया है, ठीक है, और ए से बी को मिला दिया है, जो कि क्या है, ए से बी क्या है, वृत्त का व्यास है। और बी को क्या किया है हमने, बी डैश एक बिंदु मान लिया है जो कि वृत्त पर स्पर्श रेखा है, ठीक है।
तो आइए इस क्वेश्चन को अभी हम यहाँ पर समझेंगे और ये हमारा क्या है, केंद्र ओ है, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या करना होता है, पहले जो दिया है उसको लिख लीजिए। तो हमने यहाँ पर लिख दिया है दिया है, क्या क्या दिया है, तो वृत्त की दो स्पर्श रेखाएँ एल और एम जिनके स्पर्श बिंदु ए और बी है। सही बात है, दो स्पर्श रेखा एल और एम है और इनके स्पर्श बिंदु क्या है, ए और बी है, ठीक है। ये हमको दिया था, हमने इतना लिख दिया, ठीक है। इसमें कुछ करना नहीं होता है, केवल आपको लिखना है, समझ गए। चलिए उम्मीद करेंगे ये चीज आपको समझ में आता होगा। फिर उसके बाद जो आपसे सिद्ध करने के लिए बोला जाए उसको लिखना है। सिद्ध क्या करना है कि ये जो दो स्पर्श रेखा है, रेखाखंड, ये वृत्त का व्यास होता है कि नहीं, तो हमने लिखा है सिद्ध करना है। इसी तरह से लिखिएगा, पूरा नंबर मिलेगा। ए बी वृत्त का व्यास है, सिद्ध क्या करना है कि जो ए बी है वो वृत्त का व्यास है या नहीं है, है तो कैसे है, आपको यहां पर लिखना है। आइए अब नीचे से क्या करना है, अर्थात ए बी वृत्त के केंद्र ओ से होकर गुजरता है। ए बी जो है <clears throat> वृत्त के केंद्र ओ से होकर गुजरता है, जैसा कि यहां पर लिखा गया है, ठीक है। अब आगे आइए, अब आपको क्या करना है, प्रमाण में क्या लिखना है समझिएगा। प्रमाण मतलब कि आप यहां पर जो समझाएंगे, जो दिया है उसको कैसे लिखेंगे, कैसे प्रूव करेंगे। तो यहां पर हमने मान लिया कि एओ को बढ़ाने पर, एओ को जब हम बढ़ाए हैं तो यहां पर कहां पर जाकर मिल रहा है, एम रेखा से, एम रेखा से बी डैश बिंदु पर मिलता है, बिल्कुल मिल रहा है। जब एओ को हम बढ़ा रहे हैं एओ को, तो ये जो है बी बिंदु पर, बी डैश बिंदु यानी एम रेखा है और बी डैश बिंदु पर मिल रहा है, ठीक है। तो इस तरह से लिख देना है, ठीक है। नीचे से लिखना है चूंकि एल जो है वो समांतर है, दोनों ये दोनों क्या है, रेखा रेखा दोनों समांतर है यानी बराबर है। तो यहां पर हमने लिख दिया कि एल जो है समांतर है एम के, इसीलिए ओ बी डैश जो होगा, ओ बी डैश वो एम पर क्या होगा, लंब होगा, नहीं ओ बी डैश जो क्या है वो एम पर लंब है, ठीक है। चलिए अब आगे लिखना है, इसीलिए बी और बी डैश एक ही बिंदु को निरूपित करता है। अब देखिए यहां पर जो बी और बी डैश है, आप देख रहे होंगे कि यहां पर जो नजदीकी दूरी है बहुत कम है, तो इस दूरी को अगर हम सूक्ष्म मान ले, छोटा मान ले, तो हम कहेंगे कि ये दोनों आपस में क्या है, एक ही बिंदु पर निरूपित है। अतः ए ओ बी, अतः ए ओ बी यानी कि ए ओ बी जो है, ए ओ बी यानी कि ए ओ बी अर्थात ए बी जो है वृत्त का व्यास है। और यहां से प्रूफ लिख देना है और इस तरह से लिख के आएंगे, आपका पांच नंबर यहां से बन गया, ठीक है। हो सकता है एग्जामिनर आपको पांच में पांच ना दे, चार ही दे, लेकिन मिलेगा, ठीक है। कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन से बढ़िया होता है ये भाषा वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो उम्मीद करेंगे कि ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए अब बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर छत्तीस की ओर। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है दोस्तों कि एक ऊर्ध्वाधर झंडा स्तंभ तथा एक 50 मीटर ऊंची मीनार एक ही क्षैतिज तल पर स्थित है। मीनार के शीर्ष से स्तंभ के ऊपरी तथा निचली सिरे के अवनमन कोण 30 डिग्री और 45 डिग्री है, तो झंडा स्तंभ की ऊंचाई ज्ञात करें, ठीक है। चलिए ये जो क्वेश्चन है आपके त्रिकोणमिति का जो अनुप्रयोग होता है उससे दिया गया है, यानी कि हाइट एंड डिस्टेंस से, ठीक है। और इससे पांच नंबर का क्वेश्चन हर साल पूछा जाता है। आइए इसको भी समझाएंगे बहुत ही आसान तरीके से। आइए दोस्तों, सबसे पहले इस क्वेश्चन को बनाने से पहले आपको फिगर बनाना होगा, ठीक है, तब जाकर ये आपका आंसर यहां से निकलेगा। सबसे पहले बोला है कि एक ऊर्ध्वाधर झंडा स्तंभ तथा एक 50 मीटर ऊंची 50 मीटर ऊंची मीनार एक ही क्षैतिज तल पर स्थित है। तो आइए हम यहां से एक फिगर बनाते हैं। आप लोग फिगर हमेशा पेंसिल से ही बनाइएगा, ज्यादा बेटर होगा और एग्जामिनर आपको वहां पर पूरा नंबर देगा, ठीक है। तो चलिए हमने यहाँ पर एक क्या किया है, स्तंभ बना लिया है और इस पर जो है एक झंडा लगा हुआ है, ठीक है। इस पर क्या है, एक झंडा लगा हुआ है इस तरह से, क्लियर है। चलिए इसको क्या करते हैं, इस शीर्ष को जो है इससे मिला देते हैं, इसके पाद बिंदु से मिला देंगे, झंडा के स्तंभ के पाद बिंदु से। अब इसका नाम ले लेते हैं हम, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ए, इसको मान लेते हैं बी, ये हो जाएगा सी, ये हो जाएगा डी और इसको मान लीजिए ई है, ठीक है। अब यहां पर देखिए हमको दिया गया है, अब इसको क्या कीजिए, इससे मिला लीजिए, नीचे वाले से मिला लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। फिगर थोड़ा आपको टेढ़ा मेढ़ा नजर आता होगा, लेकिन आप लोग जब प्रकार से बनाइएगा, चिपटी से बनाइएगा तो सीधा बनेगा। हमको बोला है कि स्तंभ तथा एक 50 मीटर ऊंची मीनार, ये 50 मीटर का पूरा क्या है, एक मीनार है। ये पूरा जो लंबाई है वो कितना है, 50 मीटर है, ठीक है। ये पूरा लंबाई कितना है, 50 मीटर, क्लियर है। चलिए अगर मान लीजिए अब यहां पर देख रहे हैं कि अगर बीसी जितना होगा, ये दोनों आपस में क्या होगा, बराबर होगा ईडी के, और सीडी जो है जितना होगा उतना ही होगा बीई, ठीक है। ये चीज आप लोगों को समझ में आता होगा। अगर मान लीजिए बीसी को हम एक्स मान ले, हमसे बोला गया है तो झंडा स्तंभ की ऊंचाई, झंडा यहां से लगा हुआ है, झंडा यहां से यहां तक लगा हुआ है, तो हम इसको मान लेते हैं एक्स है। अगर मान लीजिए ये दूरी कितना है, एक्स है, पूरे 50 है, तो पूरे में से अगर हम ये वाला दूरी घटा दे तो ऊपर वाला निकल जाएगा। तो यहां पर हम कह सकते हैं कि ये जो दूरी होगा ये 50 माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा, 50 माइनस एक्स, क्लियर है। आइए अब क्या करते हैं, यहां पर हमको कोण दिया गया है, एक कोण है 30 डिग्री और एक है 45 डिग्री, तो यहां पर हो जाएगा 45 डिग्री और यहां पर हो जाएगा 30 डिग्री, ठीक है। अब ये काफी आसान क्वेश्चन हो गया। अब इसको बनाएंगे। सबसे पहले त्रिभुज लीजिए, त्रिभुज बड़ा वाला ए सी डी, तो यहां पर लिखेंगे त्रिभुज ए सी डी से, ठीक है। त्रिभुज ए सी डी से क्या होगा, तो आप यहां पर देख रहे हैं कि हम यहां पर लगाएंगे लंब बट्टे आधार वाला फॉर्मूला, ठीक है। तो लंब बट्टे आधार क्या हो जाएगा, टेन, और टेन कितना हो जाएगा, 45 बराबर ये क्या हो जाएगा, पूरे, यानी लंब ये पूरा हो जाएगा, क्योंकि त्रिभुज ए सी डी लिए हैं तो ये पूरा लेना होगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा 50, लंब क्या है 50 और आधार क्या है सी डी, तो इसको रहने दीजिए ऐसा ही।
टेन पैंतालीस का मान एक होता है और ये हो जाएगा पचास बट्टे सी डी, तो सी डी बराबर क्या हो जाएगा, क्रॉस गुना करेंगे तो सी डी बराबर हमारा निकल जाएगा पचास सेंटीमीटर, यानी कि सी डी भी हमारा कितना है, पचास सेंटीमीटर है, ठीक है। ये कितना है, पचास है। अगर ये पचास है तो ये भी पूरा दूरी क्या होगा, पचास ही होगा, समझ रहे हैं ना। चलिए अब क्या करना है, फिर लेंगे त्रिभुज। अब छोटा वाला ए बी ई से, ए बी ई से, काफी आसान क्वेश्चन होता है, समझिएगा। इसमें भी क्या लगाना है, लंब बट्टे आधार, ये पता है और ये भी पता है, जो साइड हमको पता रहा, रहता है उसी के आधार पर हमको लेना होता है। तो लंब बटे आधार यानी कि टेन तीस का मान निकालेंगे तो टेन तीस बराबर लंब कितना है तो पचास माइनस एक्स और आधार कितना है तो ये हमारा है पचास, ठीक है। अब टेन तीस का मान कितना होता है, वन बट्टे रूट थ्री और यहां पर हो जाएगा पचास माइनस एक्स बट्टे पचास, क्रॉस गुना करेंगे तो इधर हो जाएगा कितना, इधर हो जाएगा हमारा पचास बराबर रूट थ्री इंटू पचास माइनस एक्स, ठीक है। हमसे ये दूरी पूछा है कि कितना होगा, झंडा स्तंभ वही बोला है, तो झंडा स्तंभ की ऊंचाई, झंडा का जो स्तंभ है, ये जो नीचे वाला स्तंभ है, इसका ऊंचाई हमसे पूछ रहा है, ठीक है। तो आइए इसको बनाएंगे। अब यहां से क्या कीजिए कि अलग अलग कीजिए, ये हो जाएगा पचास बराबर पचास रूट थ्री, दोनों को गुना कीजिए माइनस रूट थ्री एक्स, ठीक है। हम क्या करते हैं, रूट थ्री एक्स को इधर लाते हैं, पचास को उधर करेंगे, तो यहां हो जाएगा रूट थ्री एक्स इक्वल पचास रूट थ्री और ये प्लस का पचास इधर हो जाएगा माइनस में पचास, ठीक है। ये हमारा हो जाएगा रूट थ्री एक्स इक्वल, देखिए क्वेश्चन में थोड़ा कैलकुलेशन है, उसके बाद क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब देखिए यहां से क्या हो जाएगा, पचास कॉमन लीजिए, तो पचास कॉमन लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हमारा रूट थ्री माइनस वन, और यहां से अगर x बराबर निकाले तो क्या हो जाएगा पचास, और देखिए रूट थ्री का मान रख दीजिए one point seven three, one point seven three होता है माइनस वन, और बट्टा में ये रूट थ्री आ जाएगा, इसका मान भी रखिए वन पॉइंट सेवन थ्री, ठीक है। अब यहां से देखिए पचास और अंदर में गुना में क्या हो जाएगा, वन पॉइंट सेवन थ्री से माइनस करेंगे एक तो यहाँ हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन थ्री और नीचे हो जाएगा वन पॉइंट सेवन थ्री। अब ये पॉइंट से पॉइंट खत्म, ठीक है, पॉइंट से पॉइंट खत्म। यहाँ पर क्या हो जाएगा, पचास को तिहत्तर से गुना करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा छत्तीस पचास, कितना हो जाएगा छत्तीस पचास और नीचे वन एक सौ तिहत्तर। अब जब इसको भाग देंगे तो ये हमारा निकलेगा इक्कीस पॉइंट एक सेंटीमीटर, ठीक है, कितना निकलेगा इक्कीस पॉइंट एक सेंटीमीटर। और ये हमारा है एक्स का मान, और यही हमारा क्या है, झंडा स्तंभ की ऊंचाई है।
बी से सी, बी से सी क्या है, झंडा स्तंभ की ऊंचाई ऊंचाई है और यही हमारा क्या होगा, बिल्कुल राइट आंसर होगा। उम्मीद करते हैं ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा और समझ में आ गया है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह से वायरल पेपर सभी सब्जेक्ट का आप लोगों के पास पहुंचता रहे, ठीक है। और आप लोग किस राज से हैं कमेंट करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि 14 फरवरी को फाइनल एग्जाम है। 14 फरवरी को याद रख लीजिए कि 14 फरवरी को आप सभी का मैथ्स का फाइनल एग्जाम है। और जो स्टूडेंट अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं और डर रहे हैं और बिल्कुल कमजोर हैं, ये सारा क्वेश्चन एक बार पढ़ के जाइए, फिर देखिए कि किस तरह से आप लोग झंडा लहरा के आते हैं मैथ्स में। इस बार पंचानवे प्लस करके आना है। तो चलिए दोस्तों, चैनल पर पहली बार हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियो आप लोगों के पास पहुंचता रहे। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।